आज के लेट चलने हम मिलिकन के ओल रॉप एक्स्पेरिमेंट के बारे में देखेंगे आर मिलिकन एक अमेरिकन फिजिसिस्ट है उन्होंने इलेक्टोन की E और M की अलग अलग वैल्यू को कैल्कुलेट करने का काम किया हम जाते है कि जो जेजे थॉंसन थे उन्होंने E by M की वैल्यू आलरेड़ी कैल्कुलेट की हुई थी और E by M की जो वैल्यू थी वो कैल्कुलेट करने पर मिली थी 1.75 इंटू 10 to power 11 कुलाम पर केजी तो E by M की वैल्यू तो मिल गई थी लेकिन E और M की इंडिविजन वैल्यू नहीं निकाले जा सकी थी तो उस वैल्यू को निकालने के लिए या इलक्रोन की चार्ज की कल्कुलेशन करने के लिए मिलेकर ने ओल्रॉप एस्प्रिमेंटल सेटप था पहले हम उसको समझ देते हमें मैं है इनकी कंटेनर लिया कंटेनर में दो मैटलिक लगए इस प्रेट को कंडॉटिंग वार्टेज वाले बैक्रे से जोड़ दीये इसमें नीची वाले सेक्षण में x-ray को एक्स्रेय को डालने के लिए इतिजाम किया गया इसकी रवस्ता की गई और यहां पर वाले सेक्षन में ओई को इस्प्रेय किया गया यहां पर वाली प्लेट पे टाइनी हॉल किया जहां से औल के ड्रॉप्स नीचे आ सकती हैं सबसे पहले जब हमने इस बैटरी के वो कनेक्ट नहीं किया तब तक यह जो पार्टिकल्स थे ओल के पार्टिकल्स तो नीचे गिर्ट जा रहे थे तो अन्दर युरे की वज़से आयुनाइज हो गई इस पर वो जो इलक्टोन था वो आकर किटने इस पर आई हैं और नहीं कहा सकते हैं लेकिन कुछ अब हैं लेकिन पर घया लेकिन जब तक या लेक्ट नहीं किया अब फ़र् से पार नहीं सब्सक्राइब ही ऐह जो करेंगे जिचिह की तरफ करते यंगे नीचे के तरफ और हमने इस वाली रोड को connect कर दिया यह स्विच को on कर दिया ऐसे जैसे स्विच को on करेंगे यह circuit complete हो जाएगा और हमने यहां लिया है वो अ जांगे ढीकी को पर करने हैं को पलीट्स नेगेटीव चार्ज है और चैसा करने प और हम जाते हैंThat whale hell रॉक को ऑड़े करना स्विकिटीख कर देगी औक यहां tuna हो aqui चार्ज करता हो नीकने जानते हैं तो इस oil rock पे अब दो तरह के force काम करना start कर देंगे एक तो नीचे की तरफ लगने वाला gravitational force और एक उपर की तरफ लगने वाला electrical force यानि कि विद्धित बल जिसकी value होती है charge into electric field electric field हम खुद regulate कर सकते हैं जितना जादा चाहे हम बढ़ा सकते हैं अब जब electric field नहीं था तक तो यह freely गिर रही थी लेकिन जैसे हम electric field लगाया उपर की तरफ भी force बढ़ेगा तो इसके नीचे की velocity धीरे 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 घटेगी और अगर हम इसको इतना बढ़ा दें कि यह वाली जो oil rock पे हवा में लटक जाया है मतलब यह इसका force नीचे वाला उपर वाला balance हो जाए तो हम इस पर charge की calculation कर सकते हैं तो हम इस variable voltage को इतना बढ़ा देते हैं कि यह oil rock यहां से equilibrium position पर आ जाए उस वाली situation में Q into E और electrical force की value नीचे लगने वाले magnetic gravitational force की equal हो जाएगी और charge की value आ जाएगी M G Y E अब यहां पर हमें oil rock light के mass की gravitation constant की और electrical field सबकी knowledge होती है तो हमें इस oil rock light पर जितना total charge है वो पता चल जाएगा और जब देखा गया अलग-अलग oil rock lights के लिए इस Q की value calculate की गई तो देखा गया है कि इस Q की value हमेशा 1.6 into 10 to power minus 19 timegger koulamad का integral multiple आ रहा था मतदा यहार तो यहां यह आरा था 1.6 into 10 to power minus 19 koulamad 3.2 into 10 to power minus 19 koulamad 4.2 into 10 to power minus 19 koulamad मतद ऐसा नहीं था कि इससे कमगई value आ रहे हो कभी यहां असा जाहे रहे लही 1.18 into 10 to power minus 19 एसा अ कभी नही आ रहा था या तो value यह आ रहे थी ऐसी कोई integral multiple आ रहे थी तो इससे ये conclude किया गया कि O L Rode plate पे जो बीच चार्ज आ रहा है वो electron के बज़से आ रहा है electron का charge quantized है मतलब 1.6 into 10 to power minus 19 है तो इस तरीके से electron का charge decide किया गया कि ये 1.6 into 10 to power minus 19 कुलाम होगा ये already decide किया जा चुका था कि इस पर negative charge है तो हम चाहे तो आगे minus लगा सकते है तो इस तरीके से E की calculation हो गई अब हमें E by A की value पहले से पता थी E की calculation हो गई तो मास of electron भी निकाल सकते हैं मास of electron कैसे निकलेगा E upon E by A ऐसे E upon E by A मगर कर दें इस E में E by A की को divide कर दें तो मास of electron भी ना जाएगा अब E की value है 1.6 into 10 to power minus 19 कुलाम और E by A M की value है 1.75 into 10 to power 11 कुलाम सौरी कुलाम पर केजी तो कुलाम से कुलाम कर जाएगा केजी उपर जाएगा तो final value है गी 9.1 into 10 to power minus 31 केजी तो इस तरीके से electron की value electron के mass की value आगई 9.1 into 10 to power minus 31 केजी और electron के charge की value आगई 1.6 into 10 to power minus 19 कुलाम negative में E by A M की value already given थी 1.75 into 10 to power 11 कुलाम पर केजी तो इस तरीके से electron की सारी properties की study की गई I hope आपको ये video समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please मैं रे चैनल को subscribe कीजिए Thank you